नेक्स्ट क्वेश्चन 2010 में सवाल पूछा गया। क्वेश्चन है the dependence of acceleration due to gravity on the distance r from center of earth assumed to be sphere of radius r and of uniform density as shown in the figure will be, और चार अपने को फिगर दिए हुए हैं। ना बड़ा इंटरेस्टिंग सवाल है। मैं क्लास में हर स्टूडेंट को कहता हूँ कि आपको ये ग्राफ याद होना चाहिए मुँह ज़बानी, ये ग्राफ आप देख के पहचान जाओ, ऐसा होना चाहिए, ग्राफ बोलना आपको अलाउड नहीं है। राइट, सो ग्राफ कुछ इस प्रकार है कि ये मान लीजिए आपका अर्थ है और आप यहाँ से मूव कर रहे हैं बाहर की तरफ, ऊपर की तरफ जो आप मूव कर रहे हैं। सो हमें बताना है कि इसका छोटा जी की वैल्यू ग्रेविटेशन कांस्टेंट जो है, ग्रेविटेशन फील्ड आपकी कैसे वेरी करेगी। सो ग्रेविटेशनल फील्ड ऐसे वेरी करती है कि इस लोकेशन तक स्ट्रेट लाइन आएगा, उसके बाद वन बाई आर स्क्वायर से वेरी करेगी। So this will be variation of g. आपका सरफेस ऑफ अर्थ पे जाके इसकी वैल्यू टेन हो जाती है। नाउ बेस्ड ऑन दिस हम कह सकते हैं कि ऑप्शन नंबर आपका जो फिगर नंबर थ्री है, सॉरी फिगर नंबर फोर है, that is the right option. Now इस सवाल पे गौर करिएगा, यहाँ पे आ, आपका फिगर नंबर फोर है और कई बार स्टूडेंट ये गलती करते हैं कि उन्हें फोर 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 ध्यान है, उस गलतफहमी में वो कई बार ऑप्शन नंबर डी क्लिक कर देते हैं। फोर हमें दिया हुआ है ऑप्शन नंबर ए पे, so that means option number A would be the right answer, uh, which uh, which corresponds to figure number four. Right?